हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं class6 की आपकी social science की worksheet नंबर 33। डेट है आपकी 12 Feb 2021। आज की वर्कशीट का चैप्टर 7 है आपका our country, जिसका टॉपिक हम फिजिकल डिवीज़न पढ़ रहे हैं। डियर स्टूडेंट, लास्ट की वर्कशीट में हमने हिमालयाज़ के बारे में पढ़ा था, ठीक है। इसके अलावा हमने नॉर्थर्न इंडियन प्लेन्स के बारे में डिस्कस किया था। आज की जो वर्कशीट में वर्कशीट है उसमें हम ग्रेट इंडियन डेजर्ट के बारे में, the peninsular Plato के बारे में, कोस्टल प्लेन्स के बारे में और आइसलैंड के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले आपका the great Indian desert दिया गया है। The great Indian desert lie in the western part of India. तो हमारा डेजर्ट कौन से पार्ट में है इंडिया की? ये जो वेस्टर्न वाला हमारा पार्ट है यहाँ पर। It is a dry, hot and sandy stretch of land. तो ये इलाका हमारा जो एरिया है ये बहुत ज़्यादा ड्राई है क्योंकि यहाँ पर बारिश बहुत कम होती है, ठीक है। बहुत ही हॉट है और सैंडी स्ट्रेच इलाका है ये। It has very little vegetation. यहाँ पर जो वेजिटेशन है वो भी बहुत ज़्यादा कम है, बहुत ज़्यादा प्लांट्स नहीं होते हैं, बहुत छोटे छोटे प्लांट्स होते हैं यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर हमारा जो क्रॉप्स वगैरह भी उतनी नहीं होती है। तो it has a very little vegetation क्योंकि जो वाटर है उसकी इतनी अच्छी फैसिलिटीज़ नहीं है। उसके बाद है आपका second, the peninsular plateau lies to the south of the northern plains. तो ये देखिए, ये वाला जो हमारा पूरा एरिया है ये हमारा पेनिनसुलर प्लेटो का है। पेनिनसुलर का मतलब होता है बच्चों वो एरिया हमारा जो कि तीन तरफ से वाटर से कवर्ड होता है उसे हम पेनिनसुलर कहते हैं। और प्लेटो का मतलब होता है आपका ऐसा एरिया जो कि बाकी जो समतल वाला इलाका होता है, प्लेन वाला इलाका होता है, उससे थोड़ा सा उठा हुआ होता है, ठीक है। उसके बाद है it is triangular in shape. इसकी जो शेप है अगर आप ध्यान से देखो तो ये कुछ ऐसे है, ट्रायंगुलर शेप है। This is a region with numerous hills, range and valleys. इस पूरे एरिया में बहुत सारे आपको हिल्स देखने के लिए मिलेंगे, वैलीज देखने के लिए मिलेंगी। इनकी जो हिल्स होती है वो हिमालयाज़ की तरह बहुत ज़्यादा बड़ी तो नहीं होती है पर इनकी पीक होती है, ठीक है। तो बहुत सारे हमें हिल्स देखने के लिए मिलते हैं। इसके अलावा वैलीज देखने के लिए भी मिलती है जो कि हमारी रिवर्स के लिए बहुत हेल्पफुल होती हैं। जैसे कि अरावली हिल्स आपको देखने के लिए मिलेगी। आपको इस मैप में अरावली हिल बहुत अच्छे से नहीं दिखेगा पर इसमें देखिए, आप अपनी बुक में देखेंगे तो ये इन ग्रेट इंडियन डेजर्ट के जस्ट यहाँ पर आप देखेंगे, ये देखिए अरावली रेंज हमारी है। इसके अलावा विंध्य रेंज भी है हमारी इसी इलाके में, सतपुरा रेंज भी है हमारी इसी इलाके में, ठीक है। उसके बाद है आपका कि the western Ghats और Sahyadri border the plateau in the west and the eastern Ghat provide the eastern boundary. The plateau is rich in minerals like coal and iron ore. ये जो हमारे uh, ये देखिए यहाँ पर आपको वेस्टर्न, ये पूरा आपका वेस्टर्न घाट आपको देखने के लिए मिल जाएगा।
ये देखिए ये पूरा हमारा वेस्टर्न घाट है। इसके अलावा अगर आप ईस्ट की तरफ देखें तो इस साइड हमारा ईस्टर्न घाट है, ठीक है, जहाँ पे आप हमारे बहुत सारे माउंटेन और हिल रेंजेस है ये पूरा, ठीक है। और इस साइड से इन दोनों में एक डिफरेंस है बच्चों ये कि अगर आप वेस्टर्न घाट्स को देखें इस साइड को तो ये बिल्कुल कंटिन्यूस सीरीज़ में है, इनमें कोई गैप नहीं है। बट अगर हमारा ईस्टर्न घाट आप देखें तो इसमें देखिए यहाँ पर गैप है, यहाँ पर भी गैप है, यहाँ पर भी गैप है। तो वेस्टर्न हमारा बिल्कुल कंटिन्यूस सीरीज़ में है, बट जो हमारा ईस्टर्न घाट है वो कंटिन्यूस सीरीज में नहीं है, यहाँ पे गैप्स है, ठीक है। ये इन दोनों में डिफरेंस है, ओके। उसके बाद है आपका कि ये बहुत ही अच्छा, मतलब बहुत अच्छा हमारा एक एरिया है जहाँ पर हमें rich in minerals like coal and iron, जहाँ पे हमें बहुत सारा कोयल मिल जाता है, आयरन मिल जाता है, ठीक है, हमारे ये वाले जो इलाके हैं वहाँ पे। उसके बाद है to the west of the Western Ghat and the east of the Eastern Ghat lie the coastal plains. अगर आप ईस्ट ईस्टर्न घाट्स की और वेस्टर्न घाट की ओर देखें, ये देखिए ये हमारा वेस्टर्न घाट है, ठीक है, और इसके ये, ये सारे ही हमारे हील्स हैं और इस साइड हमारा वाटर ही वाटर है। तो ये वाला हमारा जो एरिया है वो कोस्टल एरिया है। सेम इसी तरह ईस्टर्न घाट की तरफ अगर देखें, जो ईस्ट की तरफ है, यहाँ पे हमारे हील्स हैं, माउंटेन्स हैं और इस साइड हमारा वाटर है। तो इसके बीच का ये पूरा जो एरिया है वो हमारा कोस्टल एरिया है। तो दोनों ही साइड हमें हमारे कोस्टल एरियाज देखने को मिलते हैं, ये देखिए, ठीक है। उसके बाद है आपका कि the western coastal plains are very narrow. जो कोस्टल हमारा प्लेन है इसका वेस्टर्न का इस साइड का ये बहुत ज़्यादा नैरो है, बट जो हमारा ईस्ट का कोस्टल प्लेन है वो बहुत ज़्यादा नैरो नहीं है, वो बहुत ज़्यादा ब्रॉड है इस साइड, यानी ईस्ट की साइड हमारा जो ये देखिए कोस्टल प्लेन है ये बहुत ज़्यादा कैसा है, ब्रॉड है, ठीक है। यहाँ पे जो ये सारी रिवर्स आती हैं आपकी महानदी, कावेरी, कृष्णा, ये सारी रिवर इसको बहुत ज़्यादा ब्रॉड बना देती हैं, ठीक है। आप इस मैप में देखेंगे अच्छे से, ये देखिए ये वाला जो हमारा पूरा एरिया है, देखिए यहाँ पर ये रिवर्स आ रही है आपकी यहाँ से, ये देखिए ये हमारी कृष्णा रिवर है, ये हमारी गोदावरी रिवर है, तो ये इसको बहुत ज़्यादा ब्रॉड बना देती है, ठीक है। तो इसका पूरा इलाका बहुत ज़्यादा ब्रॉड है और इसका जो इलाका है ये बहुत ज़्यादा नैरो है, ओके। उसके बाद है आपका कि महा Mahanadi, Godavari, Krishna and Kaveri, this rivers drain into the Bay of Bengal. तो जितनी भी हमारी ये रिवर्स हैं, महानदी हो गई, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये सारी निकलती हैं और कहाँ जाके मिल जाती हैं, बे ऑफ बंगाल में जाके मिल जाती हैं, ठीक है। उसके बाद है आपका two groups of island also from part of India. तो दो हमारे आइसलैंड भी हैं जो कि पार्ट हैं, किसके पार्ट हैं, हमारे इंडिया के पार्ट है। एक है आपका लक्षद्वीप, फर्स्ट है आपका लक्षद्वीप, ये देखिए island are located in Arab Sagar. जो लक्षद्वीप है हमारा, ये देखिए ये कहाँ पर है, हमारा अरब सागर में है। और सेकंड है Andaman and Nicobar island lie the southern of East India mainland in the Bay of Bengal. और सेकंड जो हमारा अंडमान एंड निकोबार है ये आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाएगा, कहाँ पर, बे ऑफ बंगाल में, ठीक है। तो दो हमारे आइसलैंड है, एक है लक्षद्वीप और दूसरा है हमारा अंडमान एंड निकोबार। लक्षद्वीप जो है हमारा वो आपको कहाँ पर देखने के लिए मिलेगा? लक्षद्वीप हमें देखने के लिए मिलेगा अरेबियन सी में, और अंडमान एंड निकोबार देखने के लिए मिलता है हमें बे ऑफ बंगाल में, ठीक है। उसके बाद आपके कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, जैसे फर्स्ट है आपका फिल इन द ब्लैंक्स कि dash are the east following rivers. तो महादेवी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी जो है हमारी वो ईस्ट फॉलोइंग रिवर्स है, ठीक है। सेकंड है the Lakshadweep island are located in the the Arabian Sea. तो लक्षद्वीप आइसलैंड हमारा किस साइड है? अरेबियन सी में। थर्ड है आपका there are many hills ranges and valleys in the peninsula plateau. Fourth है आपका Eastern Ghats provide the eastern boundary of the peninsula plateau, ठीक है। उसके बाद आपके लिए दो एक्टिविटी दी गई है। फर्स्ट है find out the name of the coastal coastal state of India with the help of your family members and teachers. तो कौन से हमारे कोस्टल प्लेन्स स्टेट हो जाएंगे? गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, ठीक है। और सेकंड एक्टिविटी का आंसर आपका यहाँ है कि find out the name of the state where the great Indian desert is located with the help of your family members and teachers. तो इसका आंसर हो जाएगा आपका राजस्थान, ठीक है। ये थी आज की आपकी वर्कशीट। आई होप आपको अच्छी लगी हो। Thank you so much.